दुक्त का तेनी, दुक्त के नोडबंदी से परिशान लोगों की समस्या को जल्द ही सरकार सॉल्फ करने वाली है रिजर्व बैंक जल्द ही सेविंग बैंक अकाउंट से कैश निकालने की सापताहिक लिमिट के प्रावधान को हटाने जा रही है मौजूदा नियम के मुताबिक सेविंग बैंक अकाउंट से सबताह में मात्र 24,000 रुपए निकालने की छूट है 8 नवेंबर को नोट बंदी लागू होने के बाद रिजर्व बैंक ने बैंक से पहले 2,000 रुपए और फिर 4,000 रुपए प्रती दिन कैश निकासी की लिमिट तैकी थी आर्थिक मामलों के सचिफ शक्तिकांत दास ने ये जानकारी देते हुए कहा कि रिजर्व बैंक कैश निकासी पर लगे प्रतिबंध को किसी भी समय हटा सकता है वही एक हफ़ते में बैंक से महस 24,000 रुपए ही निकालने की अजाज़त दी गई थी इस लिमिट को पिछले महीने रिजर्व बैंक ने बढ़ाते हुए एक दिन में 10,000 रुपए निकालने की छूट दी लेकिन सबताह में 24,000 की निकासी की लिमिट को बरकरार रखा था वही पिछले हफ़ते रिजर्व बैंक ने एक फरवरी से एटियम कैश निकासी पर लगी लिमिट को हटा दिया था जिसके चलते सेविंग बैंक के खाता धारक एक बार में एटियम से 24,000 रुपए तक की निकासी कर सकते हैं हाला कि उसने एटियम से एक हफ़ते में 24,000 रुपए की निकासी की लिमिट को बरकरार रखा था साथ ही बचट बैंक खातों से 24,000 रुपए की साबताहिक निकासी लिमिट को तब रिजर्व बैंक ने जारी रखा था एरेमेफ निउस के रिपोर्ट